Hello friends, welcome back to studywithgyanprakash. आज की वीडियो में हम लोग आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए 30 अत्यंत महत्वपूर्ण Current Affairs के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन होगा, हाल ही में दुर्गावती टाइगर रिजर्व नामक एक नए बाघ अभयारण्य की स्थापना को किस राज्य ने मंजूरी प्रदान की है? दुर्गावती टाइगर रिजर्व नामक एक नया बाघ अभयारण्य बनेगा और इसके लिए मंजूरी प्रदान की गई है मध्य प्रदेश के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश वन्यजीव बोर्ड ने हाल ही में दुर्गावती टाइगर रिजर्व के निर्माण को मंजूरी प्रदान की है। यह मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर, दमोह और सागर जिलों को कवर करते हुए दो हज़ार तीन सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर के नए बाघ अभयारण्य में फैला होगा। अगला क्वेश्चन है, अमेरिकी मुद्रा में फीचर करने वाली पहली एशियाई अमेरिकी कौन बनी है? अच्छा, ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अमेरिकी मुद्रा में फीचर करने वाली पहली एशियाई अमेरिकी बनी है अन्ना मे वोंग। ये नाम याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये तस्वीर आप देख लीजिए, एक बार इसको अपने जहन में बैठाने का प्रयास करिए। United States of America, Anna May Wong, quarter dollar का ये सिक्का है जिस पर उनको फीचर किया गया है एक चौथाई हिस्से पर। तो आपको बता दें कि यह क्वार्टर डॉलर का एक अमेरिकी सिक्का है जिसकी कीमत कितनी है? 25 सेंट। ठीक है, अन्ना मे वोंग ये फिलहाल अब इस दुनिया में नहीं है और इनका जन्म हुआ था 1905 में, डेथ 1961 में हो गई थी। लेकिन ये एक बहुत मैटर करने वाला मतलब मामला है और एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, जलवायु पारदर्शिता रिपोर्ट यानी क्लाइमेट ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट का कौन सा संस्करण हाल ही में जारी किया गया? देखिए फ्रेंड्स, जलवायु पारदर्शिता रिपोर्ट का हाल ही में आठवां संस्करण जारी किया गया। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। इस रिपोर्ट में यह भी पाया गया कि पिछले साल जी ट्वेंटी देशों में ऊर्जा उत्सर्जन में 5.9% की वृद्धि हुई है। जलवायु पारदर्शिता रिपोर्ट जी ट्वेंटी देशों के जलवायु उपायों का सबसे व्यापक वार्षिक अध्ययन है। इसके आकलन में जलवायु अनुकूलन, जोखिम, सुरक्षा और वित्त के लिए 100 संकेतकों को शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, इंटरपोल मेटावर्स को कहां पर लॉन्च किया गया? इंटरपोल मेटावर्स आपको पता होगा अभी इंटरपोल की बैठक हुई थी, कहां पर हुई थी? नई दिल्ली में हुई थी। तो वहीं पर इंटरपोल मेटावर्स को भी लॉन्च किया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। तो इंटरपोल मेटावर्स को इंटरपोल की 90वीं महासभा के दौरान नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी ने 2021 और 2022 के लिए राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार को जीता है? राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार को किसने जीता है? आईआईटी मद्रास ने, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है।
तो अच्छा, ये जो अवार्ड होता है राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार, इसको प्रदान कौन करता है? इसको प्रदान करता है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। हाल ही में किसे इसरो के आदित्य एल वन मिशन का प्रधान वैज्ञानिक बनाया गया? इसरो के आदित्य एल वन मिशन का प्रधान वैज्ञानिक ये बनाया गया है शंकर सुब्रमण्यम को, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। तो शंकर सुब्रमण्यम का नाम याद रखना, इनको इसरो के आदित्य एल वन मिशन का प्रधान वैज्ञानिक नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण। अच्छा, स्पाइस का मतलब यहाँ पर क्या है? मसाला। इसको आप यूं भी कह सकते हैं कि वैश्विक मसाला कांग्रेस या सम्मेलन कर लीजिए का जो चौदहवां संस्करण होगा, इसका आयोजन किया जाएगा दोस्तों कहाँ पर? नवी मुंबई में। यानी कि इस क्वेश्चन का यहाँ पर ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। आपको बता दें कि इसका आयोजन कब होगा, तो 16 से लेकर 18 फरवरी 2023 तक, और इसका आयोजन करेगा स्पाइस बोर्ड ऑफ इंडिया। इसकी थीम होगी विजन 2030 स्पाइसेस। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में सप्ताह का सबसे बुरा दिन किस दिन को घोषित किया गया? तो सप्ताह का सबसे बुरा दिन शनिवार आता है, फिर रविवार आता है, दो दिनों का आपको पूरे सप्ताह बड़ी बेसब्री से इंतजार रहता है। फिर सोमवार आता है, यानी कि सप्ताह का पहला वर्किंग डे, और बड़ा सबको बड़ा बुरा लगता है। इसीलिए यहाँ पर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में सप्ताह का सबसे बुरा दिन ही मान लिया गया है सोमवार को। हालांकि इसमें दिन की कोई बुराई नहीं है, वर्किंग डे को तो गुड डे माना जाना चाहिए था, लेकिन फिलहाल इसको सबसे बुरा दिन माना गया है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के द्वारा। डेफ एक्सपो 2022 में प्रधानमंत्री मोदी ने किस स्वदेशी ट्रेनर विमान का अनावरण किया है? इसका क्वेश्चन, इसका आंसर हो जाएगा एस टी टी फोर्टी। ठीक है, ये इसका आंसर है। डेफ एक्सपो 2022 में प्रधानमंत्री मोदी ने स्वदेशी ट्रेनर विमान एच टी टी फोर्टी का अनावरण किया है। आपको बता दें कि डिफेंस एक्सपो का बारहवां संस्करण 2022 में आयोजित किया गया गुजरात में। इसकी थीम रही पाथ टू प्राइड, और एस टी टी मतलब हिंदुस्तान टर्बो ट्रेनर, ये याद रखना। हाल ही में किसने बीमा सुगम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म शुरू करने की घोषणा की है? बीमा सुगम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, इसको शुरू करने की घोषणा की गई है किसके द्वारा? तो दोस्तों इसका आंसर बन जाएगा आपका I R D A I, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। तो I R D A I, इसका फुल फॉर्म कभी-कभी एग्जाम में आता है, insurance regulatory and development authority of India. स्थापना हुई थी कब? 1999 में। हैदराबाद में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको, और वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? देबाशीष पांडा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 का बैलन डी ओर पुरस्कार किसने जीता है? बैलन डी ओर पुरस्कार ये एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है। तो याद रखिए कि 2022 का बैलन डी ओर पुरस्कार करीम बेंजेमा और एलेक्सिया पुटेलस को, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही होगा, इन दोनों को प्रदान किया गया है। ठीक है, फ्रांस के करीम बेंजेमा और बार्सिलोना की एलेक्सिया पुटेलस ने लगातार करीम बेंजेमा को जो है इस साल का मिला है, जबकि बार्सिलोना की जो एलेक्सिया पुटेलस हैं उनको लगातार दूसरी बार यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो तस्वीरों में आप इन दो महान हस्तियों को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सीएमडी कौन बने हैं? भारत व्यापार संवर्धन संगठन के सीएमडी कौन बने हैं? इनका इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स प्रदीप खरोला, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। पूर्व नागर विमानन सचिव प्रदीप सिंह खरोला को भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन आईटीपीओ का चेयरमैन और प्रबंध निदेशक यानी कि सीएमडी नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन होगा, 23 अक्टूबर 2022 को अपने पहले वाणिज्यिक मिशन के अंतर्गत इसरो ने कितने उपग्रहों का सफल प्रक्षेपण किया है? तो 23 अक्टूबर 2022 को अपने पहले वाणिज्यिक मिशन के अंतर्गत इसरो ने कुल 30 उपग्रहों का सफल प्रक्षेपण किया है। आपको बता दें कि ये जो 30 उपग्रह हैं वो भारत के नहीं हैं बल्कि ब्रिटिश कंपनी वन वेब के हैं। ठीक है, ब्रिटिश कंपनी वन वेब के ये 30 उपग्रह हैं जिनको आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपित किया गया है। इस मिशन से दूरसंचार और संबंधित सेवाओं की क्षमता बढ़ने वाली है। अगला क्वेश्चन होगा, अक्टूबर 2022 में बांग्लादेश की ओर बढ़ रहे किस चक्रवात के कारण पूर्वोत्तर पश्चिम बंगाल और ओडिशा में भारी वर्षा की संभावना थी? तो देखो फ्रेंड्स, अभी हाल ही में ये प्रश्न आया है लेकिन एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो याद रखना कि अक्टूबर 2022 में जो चक्रवात आया था ये इसका नाम था सितरंग, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। तो आपको बताते हैं कि सितरंग का असर उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में ज़्यादा देखा गया। किस देश के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने तीसरी बार राष्ट्रपति का कार्यकाल सुरक्षित किया है? तो आपको पता ही होगा इसका आंसर ऑप्शन बी, यानी कि चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने तीसरी बार राष्ट्रपति का कार्यकाल सुरक्षित किया है। तो चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने 23 अक्टूबर को बीजिंग में चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के 20वें राष्ट्रीय सम्मेलन में अभूतपूर्व रूप से तीसरी बार राष्ट्रपति का कार्यकाल अपने लिए सुरक्षित किया है। ऐसा करने वाले वो चीन के पहले राष्ट्रपति बन गए हैं। एफएटीएफ ने हाल ही में किस देश को प्रतिबंधित सूची में डाला है? तो एफएटीएफ ने हाल ही में म्यांमार को प्रतिबंधित सूची में डाल दिया है। तो ऑप्शन सी करेक्ट है, वो भी ब्लैक लिस्ट में। प्रतिबंधित सूची में जाने का मतलब होता है कि जैसे कि आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है, आज संगठनों से अब इस देश को कोई भी आर्थिक सहायता नहीं मिलेगी। मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादियों को धन मुहैया कराने संबंधी निगरानी संस्था है एफएटीएफ।
उसने म्यांमार को प्रतिबंधित सूची में डाल दिया है। ठीक है, फरवरी 2020 में म्यांमार ने इस संबंध में अपनी कार्यनीतिक कमियों को दूर करने की प्रतिबद्धता व्यक्त की थी, लेकिन वो इसमें कोई खास सुधार नहीं कर पाया। भारत व अमेरिका की सेनाओं ने टाइगर ट्रम्फ नामक सैन्याभ्यास का तीसरा संस्करण कहाँ पर आयोजित किया? अच्छा, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। टाइगर ट्रम्फ नामक जो सैन्याभ्यास होता है इसको भारत और अमेरिका मिलकर करते हैं और इसका जो तीसरा संस्करण था वो अभी हाल ही में विशाखापत्तनम में आयोजित किया गया। इसका पहला संस्करण 2019 में हुआ था और वो भी विशाखापत्तनम में ही हुआ था, ये भी आप याद रखना। अभी हाल ही में एडलगिव हुरून इंडिया परोपकार सूची आई है। एडलगिव हुरून इंडिया परोपकार सूची, इसमें टॉप पर यानी कि सबसे ज़्यादा परोपकारी कौन है, तो इनका नाम है शिव नाडर। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर कुछ डिटेलिंग्स मैं आपको दे रहा हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। शिव नाडर जो कि फाउंडर और चेयरमैन है एचसीएल के। तो देखो फ्रेंड्स, सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी है एचसीएल, आप जानते ही हैं। इसके संस्थापक शिव नाडर एक हज़ार एक सौ इकसठ करोड़ रुपए के वार्षिक दान के साथ देश के सबसे बड़े परोपकारी बनकर उभरे हैं। एडलगिव हुरून इंडिया परोपकार सूची 2022 के मुताबिक नाडर प्रतिदिन तीन करोड़ रुपए दान कर देते हैं। आईटी कंपनी विप्रो के सतहत्तर वर्षीय अजीम प्रेम जी पिछले दो वर्षों से लगातार टॉप पर थे, लेकिन इस साल वो दूसरे स्थान पर हैं। तो दूसरा स्थान किसका है? अजीम प्रेम जी का है। ठीक है, भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? गौतम अडानी, जो कि इस सूची में सातवें स्थान पर हैं। 120 करोड़ रुपए के दान के साथ तिरसठ साल की रोहिणी नीलकेणी देश की सबसे उदार महिला परोपकारी बनी है। अगला क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय हकलाहट जागरूकता दिवस कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स इसको क्या कहते हैं? इंटरनेशनल स्टटरिंग अवेयरनेस डे, इसको मनाया गया अभी हाल ही में 22 अक्टूबर को। ये प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसकी एक थीम भी लगाई गई थी और उसकी जो थीम है वो क्या रही? इंटरनेशनल स्टटरिंग अवेयरनेस डे। ठीक है, यही इसकी थीम भी है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ किया है? तो मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ किया गया प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा कहाँ पर? तो इसका आंसर हो जाएगा गुजरात में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात 19 अक्टूबर को गुजरात के गांधीनगर स्थित अदालज में आयोजित एक कार्यक्रम में मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ किया। यह मिशन विशेष रूप से गुजरात में नई कक्षाओं, स्मार्ट कक्षाओं, कंप्यूटर प्रयोगशालाओं की स्थापना और राज्य में स्कूलों के बुनियादी ढांचे के माध्यम से शिक्षा को मजबूत करने के लिए शुरू किया गया है।
अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस बैंक को सीआईआई का डिजिटल परिवर्तन पुरस्कार डीएक्स 2022 से सम्मानित किया गया? प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप फाइव स्टार मान लीजिएगा क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये बैंक बना है कर्नाटक बैंक, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो डी एक्स 2022 ये अवार्ड मिला है किसको? कर्नाटक बैंक को। अब बात यहाँ पर हो रही है कर्नाटक बैंक के बारे में, तो याद रखिएगा कि कर्नाटक बैंक का जो मुख्यालय है बेंगलुरु में है। सीईओ कौन है? महाबलेश्वर एमएस। और कर्नाटक बैंक की स्थापना हुई थी 18 फरवरी 1924 में। अगला क्वेश्चन है, चार साल बाद किस देश को एफएटीएफ ने अपनी ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है? तो चार साल के बाद पाकिस्तान फिलहाल जो है अब व्हाइट लिस्ट में आ गया है, यानी कि अब इसे आईएमएफ और विश्व बैंक से सहायता मिल पाएगी। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट है। और ध्यान दीजिएगा कि 21 अक्टूबर को एफएटीएफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से बाहर किया है, तो अब पाकिस्तान भी थोड़ा सा फ्री हो गया है। ये इसकी बहुत बड़ी मुश्किल थी। हाल ही में लिज ट्रस के इस्तीफे के बाद ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं ऋषि सुनक। 24 अक्टूबर को ये ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। यह भारतीयों के लिए गर्व की बात होगी और ये बात यानी कि ये प्रश्न भी बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये भी आपको याद रखना है। 25 अक्टूबर 2022 को दिन में साढ़े बारह बजे से दो बजे तक व्हाट्सएप सर्वर फेल होने से कंपनी को कितना नुकसान होने की संभावना जताई गई है? देखो फ्रेंड्स, इसका आंसर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आंसर होगा 5.45 लाख डॉलर प्रति घंटे। कुछ आंकड़े मैं आपको बताता हूं, अगर आप इस्तेमाल करते हैं व्हाट्सएप तो आपको ये जानना चाहिए। 10 साल पहले अस्तित्व में आया था व्हाट्सएप और अब दुनिया भर में इसके 2 अरब यूजर्स हैं, यानी कि 200 करोड़ यूजर्स हैं। 180 देशों में इसका इस्तेमाल होता है और हर दिन करीब 100 अरब से ज़्यादा मैसेज भेजे जाते हैं व्हाट्सएप से। भारत की बात करें तो यहाँ पर उनतालीस करोड़ एक्टिव यूज़र हैं। व्हाट्सएप के सीईओ कौन है? Will Cathcart है। तो ये सारे फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं और दिलचस्प भी। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र दिवस अभी हाल ही में मनाया गया 24 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर को ही क्यों? क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी और 1948 में पहली बार 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया गया था। इस साल इसकी थीम क्या है? Building back together for peace and prosperity. तो ये इसकी थीम है जो कि आपको बिल्कुल रट लेनी चाहिए। फीफा महिला विश्व कप 2023 का शुभंकर क्या है? फीफा महिला विश्व कप 2023 का शुभंकर है यहाँ पर तजुनी, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। तजुनी क्या है फ्रेंड्स? तो ये एक डॉल्फिन है, ठीक है। और आपको पता ही होगा कि फीफा का जो फीमेल वर्ल्ड कप होना है ये 2023 में कहाँ पर होगा? तो यह ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आयोजित किया जाएगा। हाल ही में मोस्ट पॉपुलर जीआई का पुरस्कार किसने जीता है? जो जीआई टैग मिलते हैं सभी अलग-अलग जो प्रोडक्ट होते हैं, तो जीआई टैग पाने वाले सबसे मोस्ट पॉपुलर जो प्रोडक्ट है उसमें स्थान दिया गया है किसको? तो फ्रेंड्स इसमें विकल्प सी सही होगा, हैदराबादी हलीम को। अब हलीम क्या होता है? देखो ये जो हलीम होता है ये एक मांसाहारी डिश है जो कि हैदराबाद में बड़ी फेमस होती है। आप तस्वीरों में यहाँ पर देख सकते हैं। तो हैदराबाद के मशहूर हैदराबादी हलीम को मिला जीआई टैग। यह एक ऐसा डिश है जो मांस, दाल, गेहूं, मसाले और दूसरे सामानों से बनता है। तो ईद के रमज़ान महीने में यह शहर का सबसे पॉपुलर डिश होता है। Ministry of commerce and industry ने जनता की राय के आधार पर प्राइज के लिए पकवान का चुनाव किया है। पहली बार 2010 में हैदराबादी हलीम को जीआई का दर्जा दिया गया था। यह दिसंबर 2019 में ख़त्म हो गया था, क्योंकि आपको पता ही होगा जीआई का जो टैग मिलता है वो 10 साल के लिए मिलता है, तो 10 साल 2019 में पूरे हो गए। बाद में इसको 10 साल के लिए और बढ़ा दिया गया है, मतलब ये 2028-28 तक रहेगा, ठीक है। तो अगर दूसरे तेलंगाना आइटम की बात करें जिन्हें जीआई टैग दिया गया है, तो उसमें निर्मल खिलौने और शिल्प, निर्मल फर्नीचर, निर्मल पेंटिंग, गढ़वाली साड़ी और बनगन पल्ले आम शामिल हैं। हाल ही में 100 मीटर बाधा दौड़ 13 सेकंड में पूरी करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं ज्योति आराजी, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो ये हैं ज्योति आराजी। राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में महिलाओं की 100 मीटर बाधा दौड़ में 13 सेकंड से कम समय में उन्होंने इसको पूरा करके इतिहास रच दिया है और ऐसा करने वाली वो पहली महिला एथलीट बन गई हैं। साजन भनवाल का नाम भी मैंने आपको बताया था। तो साजन भनवाल अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप स्पेन में पदक जीतने वाले पहले भारतीय ग्रीको रोमन पहलवान बने हैं। अच्छा, ग्रीको रोमन पहलवान कौन होते हैं? मतलब ये वो पहलवान होते हैं जब कुश्ती होती है तो उसमें पैर का या कमर के नीचे का जो प्रयोग होता है वो नहीं होता है, सिर्फ कमर के ऊपर के अंग का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हर्षिका रामचंद्र का नाम भी याद रखिएगा। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल जो कि अभी हुए थे गुजरात में, उसमें बेस्ट फीमेल एथलीट का पुरस्कार मिला था, जबकि बेस्ट मेल एथलीट बने थे साजन प्रकाश। तो हर्षिका रामचंद्र और साजन प्रकाश, इन दोनों के नाम याद रखना। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल गुजरात में ये बेस्ट एथलीट बने थे। सातवां विश्व पोलियो दिवस अभी हाल ही में मनाया गया। कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये भी मनाया गया था 24 अक्टूबर को, जिसकी थीम है a healthier future for mothers and children. 24 October को ही क्यों मनाया जाता है विश्व पोलियो दिवस? क्योंकि 24 अक्टूबर को ही पोकियो, जो पोलियो टीका होता है तो उसके खोजकर्ता जोनास साल्क का जन्मदिन होता है। तो पोलियो के टीके की खोज की गई थी 1955 में और भारत 2012 में ही पोलियो से मुक्त घोषित किया जा चुका है। और देखो ये आज का अंतिम प्रश्न है कि अक्टूबर 2022 में किस बैंक ने केबीएल शताब्दी जमा योजना शुरू किया है? तो केबीएल शताब्दी जमा योजना को शुरू किया गया है कर्नाटक बैंक के द्वारा। तो मैंने आपको बताया था डी एक्स 2022 पुरस्कार भी कर्नाटक बैंक को मिला था अभी हाल ही में। तो दोनों फैक्ट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और देखो फ्रेंड्स, ये एक सावध जमा योजना है, फिक्स्ड डिपॉजिट योजना है, जिसमें 7.2% के हिसाब से ब्याज मिलेगा अगर कोई अपना, अपनी धन, धनराशि को जमा करवाता है तो।
तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एक प्रश्न मैं आप लोगों से, एक राय मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ कि प्रतिदिन छः बजे सुबह आप लोगों को Current Affairs का वीडियो चाहिए या फिर जीके का, तो प्लीज़ आंसर ज़रूर कीजिएगा। और ये भी कि Current Affairs आपको रेगुलर दिया जाए या फिर साप्ताहिक या फिर तीन दिन पर आपको एक वीडियो में, जिस प्रकार से ये वीडियो आप देख रहे हैं इसी प्रकार से आपको वीडियोज उपलब्ध कराए जाते रहें। तो आप लोगों की राय मेरे लिए बहुत ही अमूल्य है और सभी की राय सादर आमंत्रित है। मैं हर कमेंट को ज़रूर पढ़ूंगा। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।